Hello Capricorns, this is your timeless reading, right? आप कभी भी देख सकते हैं ये वीडियो। और यहाँ हम देखने वाले हैं कुछ हिडन चीज़ें आपके पार्टनर की तरफ से, चाहे कोई इमोशनल हिडन फीलिंग्स हों या फिर कुछ भी हिडन चीज़ें जो भी चल रही हों, आज हम वो देखने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं आपके पार्टनर की लाइफ में क्या ऐसा चल रहा है। नाइट ऑफ कप्स, तो यहाँ पे स्लोली जो आपका पार्टनर है वो अपना इमोशनल कप, जो अपना इमोशनल कप है वो आपको देना चाहता है, ठीक है, लेकिन ये स्लो मूविंग एनर्जी है। कैप्रिकॉन्स का पार्टनर, कुछ भी हिडन चीजें आपके पार्टनर की तरफ से, आपका पार्टनर अपना इमोशनल कप आपको देना चाहता है, but at the same time यहाँ कुछ बर्डन्स हैं, फाइव ऑफ वॉन्ड्स हैं, टेन ऑफ वॉन्ड्स, कन्फ्लिक्ट्स हैं यहाँ, बर्डन है, या तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज या काम का बर्डन, या फिर अगर आप दोनों में अगर मनमुटाव हुआ है, आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, उस चीज़ का बर्डन। तो धीरे धीरे जो आपका पार्टनर है आपकी तरफ आना चाहता है, आपको इमोशनल कप देना चाहता है, बट उसके साथ ही यहाँ कुछ कन्फ्लिक्ट्स उनके दिमाग में घूम रहे हैं जो कि उनको बहुत ज़्यादा बर्डन दे रहे हैं, चाहे कोई काम का, रिस्पॉन्सिबिलिटी का, किसी चीज़ का बर्डन डेफिनेटली आपका पार्टनर फील कर रहा है। ये कन्फ्लिक्ट्स, आर्ग्यूमेंट्स हो सकता है आपके साथ हों या फिर उनके दिमाग में बहुत जद्दोजहद चल रही है, तो वो एक कन्फ्लिक्ट्स जो है उनके दिमाग में घूम रहे हैं। हालांकि इस बर्डन और इस कन्फ्लिक्ट्स के होने के बावजूद आपका पार्टनर धीरे धीरे आपकी तरफ बढ़ना चाहता है। दो कार्ड और लेंगे, कुछ भी हिडन चीजें आपके पार्टनर की तरफ से जो आपको पता ना हो। एस ऑफ कप, देखिए आपका पार्टनर आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहता है। एस ऑफ कप, आपको इमोशंस काफी हैं यहाँ, ठीक है, इमोशनल कप आपको देना चाहता है, न्यू शुरुआत करना चाहता है, न्यू बिगनिंग करना चाहता है, धीरे धीरे आपको ये जो इमोशंस का कप है वो देना चाहता है। बट उसके साथ ही साथ इस लव के बीच में देखिए, इस लव के बीच में मुझे ऐसा लग रहा है कुछ कन्फ्लिक्ट्स हैं, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, कुछ बर्डन्स हैं। एक कार्ड और लेंगे हम, इतने सारे कार्ड्स नहीं, जस्ट वन लास्ट का। Okay, nine of cups and the seven of wands. आपका पार्टनर कुछ मैनिफेस्ट कर रहा है बैकग्राउंड में जो कि आपको नहीं पता है, अपनी विश को मैनिफेस्ट करने में लगा हुआ है। नाइन ऑफ कप्स, कोई विश फुलफिलमेंट हो रही है यहाँ आपके पार्टनर की, और अभी आप करंटली लगा सकते हैं कि ये इंसान डिफेंसिव है, ठीक है, ये इंसान डिफेंसिव है, हालांकि इमोशनल फुलफिलमेंट आप ही हैं, स्टिल यहाँ डिफेंसिव की एनर्जी है, वॉल्स खड़े करने की एनर्जी है। देखिए ये तीन कार्ड्स जो हैं वो कप्स इमोशंस को दर्शा रहे हैं, और ये जो तीन कार्ड हैं वो कन्फ्लिक्ट्स और डिफेंसिवनेस की एनर्जी को दिखा रहे हैं। आप देख रहे हैं फिफ्टी फिफ्टी, थ्री कार्ड्स जो हैं वो बिल्कुल ही जो है वो डिफेंसिव हैं और तीन कार्ड बिल्कुल ही इमोशनल हैं। तो यहाँ पे आप उनकी विश फुलफिलमेंट हैं, यस, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं आपके साथ, यस, आपको अपना लव का ऑफर देना चाहता है आपका पार्टनर, यस, बट साथ ही साथ डिफेंसिव है।
कुछ वॉल्स खड़ी कर ली हैं अपने इर्द गिर्द because of this burden, because of this conflicts. कुछ तो कन्फ्लिक्ट्स चल रही हैं जिसने आपके पार्टनर को डिफेंसिव बना दिया है, लेकिन बैकग्राउंड में आपका पार्टनर यहाँ मैनिफेस्ट कर रहा है आपको, ठीक है। चलिए कुछ love messages लेते हैं यहाँ पे आपके पार्टनर की तरफ से, कुछ love messages. ओके, ये कार्ड आना चाहता है। ओके, चलिए रीड आउट कर लेते हैं। I am burning with passion for you. तो बहुत पैशन और अट्रैक्शन फील करता है आपका पार्टनर आपकी तरफ। I can see eternity in your eyes. आपके पार्टनर को हो सकता है आपकी आईज बहुत पसंद है। I have been watching you from a distance. तो आपका पार्टनर आपको स्टॉक करता है दूर से। No one lights me up and inspire me like you do. तो आप कहीं ना कहीं मोटिवेट करते हैं अपने पार्टनर को, इंस्पायर करते हैं, पॉजिटिविटी देते हैं। My whole body burns at the thought of you. जब भी आपके बारे में सोचते हैं तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होती है आपके पार्टनर को। चलिए एक एडवाइस कार्ड लेंगे यूनिवर्स की तरफ से आप लोगों के लिए, मेरे व्यूअर्स के लिए। One advice for my viewers. Okay, आ चुका है कार्ड, क्या है? When I shine bright I give others permission to shine with me. तो आप लोगों के लिए जो एडवाइस आ रही है वो ये है कि जब आप खुद खुश होते हैं तो आप वो खुशी जो है दूसरों की लाइफ में भी बिखेर देते हैं। तो यहाँ पे आपको शाइन करने की, खुश रहने की जो है हिदायत दी, दी जा रही है, क्योंकि अगर आप खुश होते हैं तो आपके आसपास के लोग भी खुश होते हैं, शाइन करते हैं, ठीक है। तो आपका काफ़ी इफेक्ट पड़ता है आपके आसपास के लोगों पे। तो आपको शाइन ब्राइट जो है शाइन करने की यहाँ गाइडेंस मिल रही है कि खुश रहिए, ठीक है, पॉजिटिविटी में रहिए, शाइन कीजिए, राइट। तो ये थी आपकी रीडिंग, कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइए। Okay friends, bye bye.